Hello everyone, welcome back to my channel let's learn with me. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है Rhyming Words. आज हम देखेंगे Rhyming Words क्या होते हैं, बच्चों को Rhyming Words कैसे सिखाएं और साथ में देखेंगे कुछ वर्कशीट्स बच्चों को प्रैक्टिस कराने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Rhyming Words, इसे Hindi में समान तुक वाले या समान लय वाले शब्द भी कहते हैं। Rhyming Words क्या हैं, चलिए पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। Rhyming words are two or more words that have the same or similar ending sound. Rhyming words दो या दो से अधिक ऐसे शब्द होते हैं जिनका एंडिंग साउंड एक जैसा हो। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हेन, इसका जो एंडिंग साउंड है वो है एन। तो एक ऐसा हम वर्ड लेंगे जिसका एंडिंग साउंड भी एन हो, जैसे कि पेन। तो देखिए इन दोनों का एंडिंग साउंड क्या है, एन। दोनों में E N E N N आ रहा है, तो इनका एंडिंग साउंड एक जैसा आ रहा है, हेन पेन। तो ये दोनों वर्ड्स आपस में राइम कर रहे हैं, तो ये हो गया Rhyming Word. इसी तरीके से एक और हम ले लेते हैं मेन। तो इसमें भी क्या आ रहा है, E N N, hen pen men. यहाँ पर एक और लिखते हैं डेन। देखिए इसमें भी आ गया ई एन। तो ये सब क्या हो गए, Rhyming Words, क्योंकि इनका एंडिंग साउंड एक जैसा है। तरीके से एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा आर ई डी रेड, तो इसका एंडिंग साउंड क्या आ रहा है, एड। तो इसी तरीके से एक और वर्ड हम लेंगे बेड। तो इन दोनों वर्ड्स का एंडिंग साउंड क्या है, एड। दोनों में ई डी लगा हुआ है। इनको जब हम पढ़ते हैं रेड बेड, दोनों के लास्ट में क्या आ रहा है, एड। तो ये दोनों क्या हो गए, आपस में राइम कर रहे हैं, तो ये हो गए Rhyming Words. यहाँ पर कुछ और एग्जाम्पल्स लिखे हैं मैंने, जैसे कैट, बैट, रैट, हैट। तो इनका एंडिंग साउंड क्या है, एट। यहाँ पर है फैन, कैन, मैन, वैन। तो इनका एंडिंग साउंड भी एक जैसा है, इनके एंड में आ रहा है एन। यहाँ पर है फिन, टिन, विन, पिन। तो इनका एंडिंग साउंड एक जैसा है, तो ये सब क्या है, Rhyming Words. इस तरीके से पहले बच्चों को एग्जाम्पल देकर समझाएं, इनका साउंड उन्हें समझ में आना चाहिए कि लास्ट में जो साउंड है वो एक जैसा होगा तभी वो Rhyming Words होंगे। पहले आप उन्हें एग्जाम्पल्स देके समझाएं, फिर उन्हें खुद से राइमिंग वर्ड बनाने के लिए कहें। तो चलिए अब देख लेते हैं कुछ वर्कशीट्स बच्चों को प्रैक्टिस कराने के लिए। फर्स्ट वर्कशीट है circle the correct rhyming words. यहाँ पर मैंने कुछ पिक्चर ड्रॉ किए हैं और साथ में उनके नेम लिखे हैं। बच्चों को करेक्ट राइमिंग वर्ड फाइंड करना है और उसे सर्कल करना है।
जैसे कि यहाँ फर्स्ट है कार, तो कार का Rhyming Word क्या होगा, यहाँ बच्चों को फाइंड करना है और उसे सर्कल करना है। कार का Rhyming Word होगा जार, तो बच्चे इसको सर्कल कर देंगे। बग, मग, तो ये हो जाएगा करेक्ट वर्ड। यहाँ पर है लॉग, तो लॉग का Rhyming Word हो जाएगा फ्रॉग, इसे सर्कल कर देंगे। यहाँ पर है मून, मून का Rhyming Word क्या होगा, स्टार, हैट या फिर स्पून, तो मून का Rhyming Word होगा स्पून, बच्चे इसे सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट वर्कशीट है मैच द Rhyming Words. यहाँ पर कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, बच्चों को इनका Rhyming Word इनके अपोजिट साइड में फाइंड करना है और मैच करना है। फर्स्ट है बैट, तो बैट का Rhyming Word यहाँ पर बच्चे पढ़ेंगे और ढूंढेंगे। बैट का Rhyming Word हो जाएगा कैट, दोनों का एंडिंग साउंड क्या है, एट, तो इसको इस तरीके से मैच कर देना है। फिर यहाँ पर है रेड, रेड का हो जाएगा बेड, इनका एंडिंग साउंड है एड। फिर यहाँ पर है किट, किट का हो जाएगा बिट, इनका एंडिंग साउंड है इट। क्राई का Rhyming Word हो जाएगा फ्राई। नेल, नेल का हो जाएगा सेल। यहाँ पर है पॉट, पॉट का हो जाएगा कॉट। सन, सन का Rhyming Word bun. Tip, tip का rhyming word lip. Pen, pen का rhyming word hen. Next worksheet है identify the picture and write the rhyming words. तो यहाँ पर मैंने कुछ पिक्चर्स ड्रॉ किए हैं और उनके नेम लिखे हैं, और यहाँ जो पिक्चर बनी है बच्चों को इन पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करना है और इनका नेम लिखना है, वही होगा इस वर्ड का Rhyming Word. जैसे यहाँ पर है कैट, तो यहाँ पर क्या बना है हैट, तो बच्चे इसका नेम यहाँ पर लिख देंगे एच ए टी हैट। तो कैट का Rhyming Word क्या हो गया, हैट। इसी तरीके से यहाँ पर है बैग और यहाँ बना हुआ है टैग, तो बच्चे इसे आइडेंटिफाई करेंगे और इसका नेम लिख देंगे बैग टैग। फिर यहाँ पर है सब और ये है टब, तो यहाँ पर बच्चे लिख देंगे tub, T U B, sub tub, ये हो गया इसका Rhyming Word. नेक्स्ट वर्कशीट है write the next rhyming word. यहाँ पर कुछ वर्ड लिखे हुए हैं, बच्चों को इन्हें पढ़ना है और इनका नेक्स्ट Rhyming Word लिखना है। जैसे कि यहाँ पर है कैट, बैट, तो इसका नेक्स्ट Rhyming Word क्या होगा, पैट, मैट, सेट, रैट, कुछ भी हो सकता है। बच्चे को जो वर्ड भी समझ में आए वो लिख सकते हैं यहाँ पर। और मैं लिख देती हूँ हैट। इसी तरीके से यहाँ पर स्टार, कार, तो इसका नेक्स्ट Rhyming Word जार हो सकता है, जे ए आर। तो इस तरीके से बच्चे इन वर्ड्स का नेक्स्ट Rhyming Word लिखकर इस वर्कशीट को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट वर्कशीट है find the rhyming words in the clouds, use the same colour to fill in each set that rhymes. यहाँ पर क्लाउड में कुछ वर्ड्स लिखे हैं, बच्चों को इनके Rhyming Word फाइंड करने हैं और उन दोनों वर्ड्स के क्लाउड को एक जैसा कलर करना है जो आपस में राइम कर रहे हों। जैसे यहाँ पर है बैट, बैट का Rhyming Word यहाँ पर बच्चे फाइंड करेंगे। तो बैट का Rhyming Word यहाँ पर है हैट। तो बच्चों को क्या करना है, इन दोनों क्लाउड्स को एक कलर से कलर कर देना है इस तरीके से, हैट और ये हो गया बैट। इसे जो है बच्चे अच्छे से फिल कर देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर है टॉप, टॉप का Rhyming Word यहाँ पर बच्चे ढूंढेंगे। टॉप का Rhyming Word है हॉप, तो इन दोनों क्लाउड्स को एक कलर से कलर कर देंगे। यहाँ पर है बेड, बेड का Rhyming Word हो जाएगा रेड। इन दोनों क्लाउड्स को एक कलर से कलर कर देंगे। तो इस तरीके से बच्चों को ये वर्कशीट कंप्लीट करना है। ये थी आज की वीडियो। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.